हेलो दोस्तों, नमस्कार। समृद्धि टेक्निकल में आपका हृदय से स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज हम बहुत ही इम्पॉर्टेंट लेथ मशीन में से 20 क्वेश्चन के ऊपर चर्चा करेंगे। ये सभी क्वेश्चन कोई ना कोई एग्ज़ाम में आ चुका है और प्राय सभी एग्ज़ाम में आता है, इसलिए इन सभी क्वेश्चन को आप ध्यान से देखिएगा और अंत तक देखिएगा। तो दोस्तों चलिए अब हम शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर एक। दोस्तों शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर एक। In a lathe machine the chucks hold the, यहाँ आपको बताना है कि एक लेथ मशीन में चक किसे पकड़कर रखता है। तो दोस्तों चक किसे पकड़ेगा, टूल को पकड़ेगा या जॉब को, या जॉब या टूल दोनों को, या नॉन ऑफ दिस. तो दोस्तों जैसे कि क्वेश्चन से आप समझ पा रहे होंगे कि चक जो है वो हमेशा जॉब को ही पकड़ता है, इसीलिए आप ऑप्शन नंबर बी के साथ जाइए कि जॉब को पकड़ता है। ठीक है दोस्तों, अब देखिए इसमें क्या लोग सोचते हैं कि क्वेश्चन इजी है। हाँ दोस्तों इजी तो है, लेकिन जब तक आप पढ़ेंगे नहीं, ठीक से जानेंगे नहीं, तो आपके लिए निश्चित तौर पे कठिन ही लगेगा। तो इसका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर है, जॉब। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दो देखिए। क्वेश्चन नंबर दो है, lathe centre are provided with the following standard taper, अर्थात लेथ सेंटर में निम्नलिखित मानक टेपर दिए जाते हैं। दोस्तों जैसे कि आप जानते होंगे कि हर मशीन में जो सेल्फ होल्डिंग टेपर है वो हमेशा एक जैसे ही होता है और इसमें एक अनुपात बीस का टेपर होता है। ऐसे ही जैसे ड्रिल मशीन में होता है वैसे ही लेथ मशीन के स्पेंडल में भी मोर्स टेपर होता है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ ऑप्शन नंबर ए देखिए Morse taper, option number B British taper, option number C metric taper और D brown and sharp taper. तो दोस्तों यहाँ पर आपको ए लगाना है मोर्स टेपर, ये एक प्रकार के सेल्फ होल्डिंग टेपर है। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखिए, question number three, lathe spindle has got. दोस्तों यहाँ पे आपको बताना है कि लेथ स्पेंडल में होता है। इस क्वेश्चन को आप थोड़ा ध्यान से देखिएगा, क्योंकि यदि आप जल्दीबाजी करेंगे तो आप गलती करेंगे। इस प्रकार से स्पेंडल होता है और उसके अंदरूनी भाग में मोर्स टेपर होता है, जैसे कि अभी आपने आंसर दिया है। लेकिन दोस्तों टेपर तो अंदरूनी भाग में होता है, लेकिन उसकी जो थ्रेड होता है दोस्तों वो तो बाहरी भाग में होता है। तो इस प्रकार से आप, आप समझ गए होंगे कि स्पेंडल में बाहरी थ्रेड होते हैं। तो देखिए option number A internal thread, number दो external thread, number C taper thread और number D नॉन ऑफ दिस या नो थ्रेड। दोस्तों थ्रेड होता है, नो थ्रेड की तो बात ही नहीं आती है, और इसमें एक्सटर्नल थ्रेड होती है। ठीक है दोस्तों, तो आपको ऑप्शन नंबर बी के साथ जाना है, एक्सटर्नल थ्रेड। कहाँ पर? लेथ मशीन के स्पेंडल में, हेड स्टॉक में जो स्पेंडल होते हैं ना दोस्तों, जिसमें चक लगा होता है, उसके बारे में बताया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, रेसिप्रोकेटिंग प्रकार के मशीन, रेसिप्रोकेटिंग प्रकार के मशीन। तो दोस्तों रेसिप्रोकेटिंग क्या होता है? जो रोटरी को रेसिप्रोकेटिंग मतलब आगे पीछे वाला मोशन देता है कि मशीन टूल द्वारा सपाट सतह उत्पन्न करना कहलाती है। तो दोस्तों आपको बताना है कि इनमें ऐसा कौन सा मशीन दिख रहा है जो रेसिप्रोकेटिंग मोशन से आगे पीछे चलकर एक सपाट या प्लेन सरफेस जनरेट करती है या पैदा करती है, बनाते हैं। तो दोस्तों यहाँ देखिए लेथ नहीं, लेथ तो गोल गोल घूमती है, शेपर, शेपर निश्चित तौर पे आगे पीछे चलती है। तो इसका आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों? शेपर ही होगा, क्योंकि ड्रिल भी गोल गोल घूमती है और मिलिंग मशीन इसमें भी टूल घूमती है। तो यहाँ पर आगे पीछे वाले जो गति देने वाले जो मशीन है वो शेपर मात्र एकमात्र मशीन है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर पाँच को देखिए। The power is transmitted by lead screw to the carriage in a lathe through. दोस्तों यहाँ आपको बताना है कि कैरेज से लीड स्क्रू तक ऊर्जा हस्तांतरण लेथ से लेथ में किससे होती है। दोस्तों देखिए, फीड रॉड जब चलती है तो कैरेज या एप्रोन में शक्ति आती है या पावर आता है। उस पावर को अब आपको लीड स्क्रू में इंगेज जब करना होता है तो आप कौन सा यूनिट चला लगाते हैं, तो वो है half nut mechanism. Half nut में एक लीवर होता है, जब लीवर को आप इंगेज कर देते हैं तो वो लीड स्क्रू में उसकी पावर जाना शुरू हो जाता है, अर्थात मोशन मिल जाता है। तो इस प्रकार से दोस्तों इसका आंसर होगा हाफ नट है। ठीक है, हाफ नट जो है वो एक मैकेनिज्म है और इसमें आपने पढ़ा होगा कि लीड स्क्रू या थ्रेड काटते समय इसका प्रयोग किया जाता है। बहुत ही आईएमपी क्वेश्चन है दोस्तों ये। चलिए अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, किस सामग्री से टेल स्टॉक का बॉडी बनाया जाता है? दोस्तों D M R C maintainer fitter 2017 में ये क्वेश्चन आ चुका है। देखिए हमेशा क्या लो-, लोग सोचते हैं कि लेथ का बेड बना होता है, लेथ का बेड, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको 10 बार मिल सकता है, मगर आपको ये भी तो मालूम होना चाहिए कि टेल स्टॉक की बॉडी भी कास्ट आयरन से बनाया जाता है, ये भी आपको याद होना चाहिए, ये भी आपको ध्यान देना है, ना कि टूल स्टील से बनता है, ना हाई स्पीड स्टील से, ना माइल्ड स्टील से, आपको ये भी कास्ट आयरन से बनाना है। वो हेड स्टॉक भी और टेल स्टॉक भी, बॉडी भी, ये सारे चीज़ जो है वो कास्ट आयरन से ही बनाते हैं, क्योंकि इसका कंप्रेसिव स्ट्रेंथ सोलह हज़ार एल वी एस होता है, इसलिए बहुत ज़बरदस्त मेटल है ये कास्ट आयरन। बस इसका कंप्रेसिव स्ट्रेंथ अच्छा है, लेकिन इसका टेंसाइल स्ट्रेंथ चार हज़ार एल वी एस है, इसलिए इसका प्रयोग टेंसाइल वाले जगह में नहीं करते। क्वेश्चन नंबर सात को देखिए। One which one of the following can a tool post be mounted. दोस्तों यहाँ आपको बताना है कि लेथ मशीन के जो टूल पोस्ट है वो किसके ऊपर लगा होता है, आपको पार्टिकुलर नाम बताना है। क्या क्रॉस स्लाइड के ऊपर लगा होता है, हेड स्टॉक के ऊपर, टेल स्टॉक के ऊपर या कंपाउंड डिस्क के ऊपर। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो कैरेज है उसमें क्या क्या रहता है। सबसे नीचे एप्रोन, फिर रहता है शैडल, फिर रहता है क्रॉस स्लाइड, फिर रहता है कंपाउंड रेस्ट और सबसे ऊपर रहता है टूल पोस्ट, फिर ऊपर टूल। तो यहाँ पे सबसे ऊपर टूल पोस्ट के जो नीचे वाला भाग है वो है कंपाउंड रेस्ट, जिसको डिग्री में घुमाया जा सकता है और इसका आंसर बिल्कुल सही होगा डी। ठीक है दोस्तों, तो डी नंबर इसका सही आंसर है, कंपाउंड रेस्ट के ऊपर टूल पोस्ट लगा होता है। चलिए आप क्वेश्चन नंबर आठ को देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन से प्रणाली लेथ मशीन में गाड़ी की यंत्रीकृत गतिविधियों के लिए प्रयोग किया जाता है? दोस्तों यहाँ पे जो गाड़ी है वो आप ध्यान रखिए कि आपकी जो एप्रोन यंत्रावली है वो है गाड़ी, लेथ मशीन में गाड़ी। ठीक है दोस्तों, तो क्या बताया है कि क्वेश्चन में लेथ मशीन की गाड़ी यंत्रावली गतिविधियों को प्रयोग। तो दोस्तों ये आपको सारे जो गाड़ी है यंत्रावली मैकेनिज्म है वो किससे चलाते हैं, आप क्रॉस स्लाइड किससे चलाते हैं, ये आपको बताना है। तो दोस्तों देखिए यहाँ क्या क्या लिखा है, लिखा है कंपाउंड रेस्ट, एप्रोन, मैंड्रिल और शेडल। तो दोस्तों एप्रोन जो है उस वो एक यंत्रावली है और एक मैकेनिज्म है जिसके अंदर वार्म गियर होता है, वार्म व्हील होता है और पूरे शिफ्टर, ये सारे चीज़ उसके अंदर होता है। तो ये एक गाड़ी है और इसलिए इसका आंसर आएगा एप्रोन। ठीक है दोस्तों, अब आप क्वेश्चन नंबर नौ को देखिए। लेथ मशीन में प्रयुक्त गियर सेट को कहा जाता है। दोस्तों आपने देखा होगा कि लेथ मशीन की जब हेड स्ट्रोक खुलता है, यदि आपने देखा हो तो आपको पता होगा कि उसमें बहुत सारे गियर होते हैं। उसमें एक हालो स्पेंडल होता है और उसमें सबसे बड़ा गियर जो होता है उसे बुल गियर के नाम से जाना जाता है। और भी बहुत सारे उसमें लगभग तीस, चालीस, पचास, साठ अलग अलग लेथ मशीन में, सेंट्रल लेथ मशीन में तो बहुत ज़्यादा गियर होती हैं। तो उसके जो सारे गियर है उस गियर को पूरे गियर माला बोला जाता है हिंदी में, और गियर ट्रेन के नाम से देखिए इस प्रकार से रहता है।
ऑप्शन नंबर डी को देखिए, गियर ट्रेन। तो ये पूरा एक गियर ट्रेन यूनिट रहता है। आपको बहुत ज़बरदस्त तरीके से दिखाया गया है यहाँ पर कि किस प्रकार से होता है। देखिए सबसे बड़ा गियर है, ये बुल गियर है, तो इस प्रकार से गियर ट्रेन के नाम से इसे जाना जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही आंसर है दोस्तों। अब हम क्वेश्चन नंबर दस को देखते हैं। क्वेश्चन को देखिए, मिलिंग कटर। दोस्तों आपने मिलिंग मशीन के कटर देखे होंगे और उसमें बहुत सारे कोण होते हैं, हेलिक्स कोण होता है उसमें, उसमें relief cone, side side relief cone, तो बहुत सारे कोण आपने देखा भी होंगे और यदि आपने नहीं देखे तो आप उसे देखिए एक बार। तो आपको ये बताना है कि रिलीफ कोण क्यों दिया जाता है। तो दोस्तों इसमें ऑप्शन देखिए, इसमें कटिंग चिप आसानी से निकल जाती है, इसमें कटिंग ज़्यादा होती है, ये सभी सत्य है और इसमें दांते कम घिसते हैं। तो दोस्तों इसका जो सबसे सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इसमें चिप आसानी से निकल जाती है। दोस्तों ये मिलिंग कटर जो है वो घूमता हुआ कटिंग करता है और जब रिलीफ कोण दिया जाता है तो ये आसानी से चिप्स को हटा सकता है या स्लॉट्स में से अंदर जो स्लॉट्स बनता है उसमें से अलग कर सकता है, इसलिए इसका आंसर ये बिल्कुल सही है। ठीक है दोस्तों, अब क्वेश्चन नंबर ग्यारह को देखिए, लेथ पर कैरिज क्यों दिया जाता है। तो मैं एक बार आपको बताना चाहूँगा कि लेथ पे जो कैरिज होता है वो उसका एक ज़बरदस्त फिट या उसके कटिंग करने के लिए एक अंतरावली होता है। कैरिज के अंदर apron, cross cross slide, saddle ये सारे आ जाता है। तो इसमें आप देखिए कर्तन को होल्ड करने के लिए, कर्तन औजार को होल्ड और भरण देने के लिए, स्थिर केंद्र को होल्ड करने के लिए या स्पेंडल गति को उल्टा करने के लिए। तो आप देखिए ऑप्शन नंबर ए को देखिए, ये कर्त कर्तंश को होल्ड करने के लिए जो है, ये कार्य को होल्ड करने के लिए तो बिल्कुल नहीं होगा। ऑप्शन बी जो है इसका कर्तन औजार को होल्ड और भरण देने के लिए, भरण भरण मीन हो, मीन्स होता है फिट देने के लिए, और कर्तन औजार को होल्ड ये इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसी के ऊपर एकदम टॉप में तो कर्तन औजार लगा होता है। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर बारह को देखिए, डीएमआरसी में आया ये question, size of a lathe is specified by which one of the below. नीचे दे दिए गए ये जो सारे ऑप्शन है, इस ऑप्शन को देखकर आपको बताना है कि लेथ मशीन का स्पेसिफिकेशन इनमें से कौन सा सबसे सही है। Taper cutting, centre height, speed या कटिंग depth. तो दोस्तों आपने पढ़ा होगा कि सेंटर हाइट से इसका साइज लिया जाता है। इसमें बहुत सारा स्पेसिफिकेशन होता है, लेकिन यहाँ पे सेंटर हाइट जो है वो बिल्कुल सही आंसर होगा और आप ऑप्शन नंबर बी के साथ जाइए, आपको एक नंबर निश्चित तौर पे मिलेगा। और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्ज़ाम में आ चुका है। बहुत सारे एग्ज़ाम में तो इसके सभी ऑप्शन में बहुत एक मिलता जुलता रहता है, लेकिन आपको ये सेंटर हाइट ही लेना है। ठीक है दोस्तों, चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह। Which type of lathe is use for production work, अर्थात किस प्रकार की खारत का प्रयोग उत्पादन कार्य में किया जाता है। दोस्तों आपने किताब में पढ़ा होंगे कि किताबों में लिखा हुआ है कि प्रोडक्शन लेथ में इसका प्रयोग सबसे ज़्यादा किया जाता है। देखिए सेंटर लेथ जो है वो उसका प्रयोग करने करने से हम जॉब तो बना सकते हैं, लेकिन क्या एक जैसे जॉब बनाने के लिए इसका प्रयोग करते हैं तो हमको काफ़ी समय की ज़रूरत पड़ती है। और कैपेस्टन या टेरेस लेथ जो होते हैं इसका नाम ही प्रोडक्शन लेते हैं दोस्तों। इसमें क्या होता है, कैपेस्टन हेड होता है और एक जैसे जॉब को जॉब के लिए मैंड्रिल होता है, उसमें आप फंसाइए जॉब को और फटाफट एक जैसे जॉब को निकालते जाइए निकालते जाइए, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। इसलिए इसका आंसर जो है वो डी है। ठीक है दोस्तों, तो जैसे कि आप समझ पा रहे हैं ये बहुत आईएमपी क्वेश्चन है, एग्जाम में कई बार आ चुका है, इसे आप थोड़ा ध्यान रखिएगा। और अब हम क्वेश्चन नंबर चौदह को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है फॉलोअर रेस्ट। दोस्तों आपको ये बताना है कि फॉलोअर रेस्ट जो है वो इनमें से किसका अनुसरण करता है। अर्थात ये जो ऑप्शन आप देख रहे हैं, follower the work piece, follows the tools, fix to the lathe bed या फिक्स द टेल स्टॉक, ये आपको बताना है कि फॉलोअर जो रेस्ट है, स्टडी है, वो किसको अनुसरण करता है या किसको गाइड करता है। तो देखेंगे कि ये टूल को गाइड करेगा। क्यों? क्योंकि दोस्तों जब जब टूल जहाँ जहाँ जाती है फॉलोअर रेस्ट भी उसके साथ साथ चलती है। अर्थात टूल के एक साइड से टूल दबाव देता है और दूसरे साइड से ये फॉलोअर रेस्ट दबाव देता है, क्योंकि ये कैरेज के ऊपर फिट रहता है। इसलिए इसका ऑप्शन नंबर बी, देखिए इस प्रकार से मैंने बना के दिखाया आपको कि एक साइड से टूल का दबाव होता है और उसके पीछे से फॉलोअर रेस्ट का। ठीक है दोस्तों, तो इसका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखिए, lathe bed is made of, lathe machine के बेड किसके द्वारा या कौन सा पदार्थ से बनाया जाता है। ये क्वेश्चन को घुमा फिरा के कई तरह से पेश करते हैं। ये इसरो का क्वेश्चन है दोस्तों, इसरो टेक्नीशियन बी में turner 2016 में आया था। तो इस क्वेश्चन को तो आप बिल्कुल नकार नहीं सकते, आप इसे ध्यान रखिएगा।
Option number A mild steel, B cast iron, C titanium और डी एल्यूमिनियम। तो दोस्तों यहाँ पर आपको सीधे सिंपल दिख रहे होंगे कि कास्ट आयरन जब है तो ज़्यादा मेहनत करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप, आप बिल्कुल इसके साथ जाइए, ऑप्शन नंबर बी के साथ जाइए, इसमें आपको कोई भी चिंता करने की, की कोई बात नहीं है। जैसे कि मैंने बताया कि कास्ट आयरन का कंप्रेसिव स्ट्रेंथ बहुत ज़बरदस्त होता है, इसीलिए आप ऑप्शन नंबर बी को सही लगाइए। दोस्तों आपको ये सारे वीडियो कैसे लग रहा है, मेरा जो वीडियो है वो कैसा आपको पसंद आ रहा है कि नहीं, मुझे ज़रूर फीडबैक देना। यदि आपको पसंद आ रहा हो तो मुझे बता। सोलह नंबर क्वेश्चन को देखिए, to set the work run eccentrically the following method is use to hold the job. अर्थात दोस्तों यदि जॉब उत्केंद्रित हो, जिसके एक सेंटर नहीं एक सेंटर से अधिक हो, ऐसे जॉब को पकड़ने हेतु कौन सा चक का प्रयोग करते हैं। क्वेश्चन आप समझ, समझ गए होंगे कि जहाँ पर जॉब स्टेट नहीं हो, इंसेंट्रिक हो, एक से अधिक केंद्र हो, वहाँ पर आपको कौन सा चक का प्रयोग करना चाहिए। तो आपको पता होगा कि फोर चक जो होता है दोस्तों, ये इस प्रकार के चक है जो, आ, विषम आकार की जॉब है उन्हें पकड़ने के लिए खास करके प्रयोग किया जाता है। इसलिए यहाँ पर फोर जा चक है, फोर जा चक को इंडिफिनिट चक भी कहते हैं। इस चीज़ को आप बिल्कुल ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये आईएमपी है और इसरो में ये क्वेश्चन भी आ चुका है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, सत्रह नंबर क्वेश्चन। देखिए ये रिपीट क्वेश्चन है, लेकिन इसको आप आ, थोड़ा ध्यान रखिए। मैंने इसे रिपीट इसलिए किया है कि क्वेश्चन का जो लिखावट है ये थोड़ा सा अलग है और ये L M R C exam में आ चुका है। देखिए क्वेश्चन है, लेथ का आधार बना होता है। दोस्तों आ, पहले था बेड, ठीक है, और ये भी बेड है, लेकिन इसमें थोड़ा अंतर ये है कि इसका जो लिखावट है ये ऑप्शन में थोड़ा अंतर है। यहाँ पर चिल्ड कास्ट आयरन दिया हुआ है, इसे आप थोड़ा ध्यान रखिए। चिल्ड कास्ट आयरन, आप उस ऑप्शन को ढूंढेंगे जो सीधा प्लेन कास्ट आयरन वो नहीं मिलेगा, और हो सकता है आप इस गलती के कारण रॉ स्टील करके आ जाइए या माइल्ड स्टील, है ना। ये पीक आयरन भी दिया हुआ है तो इसमें गलत करते हैं, लेकिन आपको गलत नहीं करना है, आपको चिल्ड कास्ट आयरन ही लगाना है। इसीलिए यदि चिल्ड कास्ट आयरन के जगह कास्ट आयरन भी हो तो भी ठीक है, ग्रे कास्ट आयरन हो तो भी ठीक है, इसे आप ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन को देखिए, universal milling machine is equipped with, आपको ये बताना है यूनिवर्सल मिलिंग मशीन में खाली स्थान होता है। दोस्तों आपने यूनिवर्सल मिलिंग मशीन सुना होगा कि इसमें फाइव एक्सिस होता है, ये पांच प्रकार के एक्सिस में काम कर सकते हैं, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल एंगल में इसके हेड को घुमाया जा सकता है। और एक खासियत इस मशीन की ये होता है कि इसमें जो, अ, टेबल होता है इसके, उसके ऊपर एक इंडेक्सिंग अरेंजमेंट भी होता है, जिसके कारण हम इसमें जॉब बांधकर या जब हम हमें गियर में दांते काटने हो, हेलिकल गियर हेलिकल गियर बनाना हो, तब हम इंडेक्सिंग अरेंजमेंट का प्रयोग करके स्पेशल दांते बना सकते हैं या इस प्रकार के काम कर सकते हैं जो दूसरे मिलिंग मशीन में नहीं कर सकते। तो ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही आंसर है दोस्तों। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 19 को देखिए। नेम the part of ये lathe machine that provides the method of holding and moving the cutting tools. दोस्तों यहाँ आपको ये बताना है कि लेथ मशीन के भाग का नाम बताइए जो कर्तन उपस्कार को पकड़ने और चलने की रीति को उपलब्ध कराता है। यदि आपको ऐसा लैंग्वेज नहीं समझ में आता है तो आप थोड़ा ध्यान रखिए कि जो लेथ मशीन के टूल को कौन पकड़ता है और वो आगे पीछे भी मूवमेंट देता है। तो ये देखिए आसान आंसर है कैरिज। कैरिज ही है जो टूल को पकड़ता है। कैरिज के ऊपर वाला हिस्से में टूल पोस्ट होता है, वो पकड़ भी रहा है और मोशन भी दे रहा है। तो दोस्तों यहाँ ऑप्शन नंबर सी एकदम आसान आंसर है, सी कैरिज। ठीक है, इसे आप बिल्कुल सही लगाइए, आपको एक नंबर मिलेगा, निश्चित तौर पे मिलेगा। चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर 20 को देखते हैं। खराद की एक इकाई जिसमें गति का चयन करने के लिए खराद तर्कु तथा नियंत्रण लीवर लगे हो को कहा जाता है। दोस्तों आपको ये बताना है कि लेथ मशीन में वो कौन सा यूनिट है जिसमें गियर को गियर के द्वारा सभी प्रकार की गति को नियंत्रित करते हैं या नियंत्रित लीवर लगे होते हैं, उसे हेड स्टॉक कहते हैं या टेल स्टॉक या एप्रॉन या कैरिज के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए दोस्तों हेड स्टॉक अग्र स्कंध, ये जो है वो हेड स्टॉक है, ये निश्चित तौर पे सही होगा क्योंकि यही सबसे मेन यूनिट होता है जो कि स्पीड को, आरपीएम को, स्पेंडल की गति को, ये सभी चीज़ बढ़ाने कम करने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों और इसका ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही है। तो दोस्तों ये था हमारा 20 बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, thank you, thank you for watching. आप देखते रहिए हमारे चैनल समृद्धि टेक्निकल और आप हमारे पेज को लाइक करके, सब्सक्राइब करके और बेल आइकन के बटन को दबाकर लगातार वीडियो को देखते रहिए। और यदि आपको और भी वीडियो देखना है तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर उसमें आप बहुत सारे वीडियो को देख सकते हैं और देखते रहिए दोस्तों Samriddhi technical. Thank you, thank you for watching.